अब पीजेपी मुझे गिरफ्तार करना चाहती है मेरी सबसे बड़ी संपत्ती मेरी सबसे बड़ी ताकत मेरी इमानदारी है इन्होंने मुझे समन भेजे हैं मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है पीजेपी का मकसद जाच करना तो है ही नहीं इनका मकस सब तो लोकसभा चुनाओं में मुझे प्रचार करने से रोकना है इनका मकसद है पूछताच के बहाने के एजरीवाल को बुला लो और उसे गिरिफतार कर लो ताकि मैं लोकसभा चुनाओं में प्रचार ना कर पाऊं शराब घोटाला पिछले दो साल से यह शब्द आपने कई रेड मार चुकी हैं कई लोगों को गिरिफतार कर चुकी हैं लेकिन अभी तक एक भी पैसे का हेर फेर कहीं नहीं मिला कहीं से एक भी पैसा नहीं मिला अगर भ्रष्टाचार इतने करोडों रुपए गए कहां क्या सारा पैसा हवा में गायव हो गया सच्चाई यह है कि किसी तरह का कोई भृष्टाचार हुआ ही नहीं, अगर होता तो पैसा भी मिलता, ऐसे फरजी केस में आम आदमी पार्टी के कई नेताओं को इन्होंने अभी तक जेल में रखा हुआ है, किसी के भी खिलाफ कोई सबूत नहीं है, कुछ साबित नहीं हो रहा, खुले आम गुं इमांदारी है, जूटे आरोप लगा के फरजी समन भेज के ये मुझे बदनाम करना चाहते हैं, मेरी इमांदारी पे चोट करना चाहते हैं, इन्होंने मुझे समन भेजे हैं, मेरे वकीलों ने मुझे बताया है कि ये समन गैर कानूनी है, क्यों गैर कानूनी है, ये मैंने इनको विस्तार से लिखके भेजाया है। मैंने बताया है कि उनके समन कैसे गैर कानोनी है। लेकिन उनने मेरी एक भी बात का जवाब नहीं दिया। इसका मतलब उनके पास मेरी बातों का जवाब नहीं है। इसका मतलब वे भी मानते हैं कि उनका नोटिस गैर कानोनी है, क्या मुझे एक गैर कानोनी सम्मन का पालन करना चाहिए, अगर कानोनी रूप से सही सम्मन आएगा, तो मैं पूरा सही उग करूँगा, बीजेपी का मकसद जाच करना तो है ही नहीं, इनका मकसद तो लोकसभा चुनाव में मुझे प्रचार करने से रोकना है, ठीक लोकसभा चुनाव के पहले उनने मुझे सम्मन भेजा है, क्यूं? इस जाच को चलते दो साल हो गए, अभी ठीक लोकसभा चुनाव के पहले मुझ के सारे जवाब भी दिये थे लेकिन अब ये लोग ठीक लोगसभा चुनाव के दो महीने पहले मुझे बुला रहे हैं तो बीजेपी का मकसद कोई पूछताच करना थोड़ी है इनका मकसद है पूछताच के बहाने केजरीवाल को बुला लो और उसे गिरिफ्तार कर लो ताकि उनके बीजेपी में शामिल करवाने के काम किया जा रहा है एक नहीं दोने कितने उधारन है जहां किसी पार्टी के नेता के खिलाफ EDI CBI के मामले चल रहे थे या उन पर गंभीर आरोप लगे हुए थे जैसी वो नेता बीजेपी में शामिल हुए उनके सारे पुराने मामल बंद कर दिए इंग या ठंडे मस्ते में डालद इए तो जो पर्पर्टि जॉइन कर लेता है उसके सारे मामले रफादफा गर दिये जाते हैं जो पर्प्रटि में नहीं जाता वह जेल जाता है आज मनीज सिसोधिया संजय सिंग और विजय नायर इसलिए जेल में नहीं है कि उन्होंने ब्रश्टाचार किया है वह इसलिए जेल में है क्योंकि उन्होंने बीजेपी में शामिल होने ऐसे तो देश आगे नहीं बढ़ सकता, यह क्या चल रहा है, यह जो कुछ भी चल रहा है बहुत खतरनाक है, यह हमारे जनतंत्र के लिए बहुत गलत है, इसे रोकना होगा, मैं हमेशा देश के लिए लड़ा हूं, मेरा तन, मन, धन देश के लिए है, मेरी एक-एक सांस देश के लिए है, मेरी खून की एक-एक बूंद देश के लिए है, मेरे शरीर का एक-एक कत्रा देश के लिए समर्पित है, हमें मिलके देश को बचाना है, मैं पूरी जी जान से इनके खिलाफ लड़ रहा हूं, आपका साथ चाहिए.